कैसे हैं साथियों? फिर हम लोग INDRA ENGLISH Classes में BASIC ENGLISH GRAMMAR का स्टडी करने जा रहे हैं। आप सबों का इस चैनल में स्वागत है। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग अनकाउंटेबल नाउन का प्लूरल कैसे बनाया जाता है उसके नियम की चर्चा कर रहे थे। उसी रूल की, उसी रूल्स, उस, उस रूल से रिलेटेड एग्जाम्पल है ना, कुछ और है जिसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे अभी। उसमें आप देखे थे कि अनकाउंटेबल नाउन जो होता है उसका डायरेक्ट प्लूरल नहीं होता है, उसको प्लूरल बनाने के लिए उसको पहले सिंगुलर काउंटेबल नाउन में कन्वर्ट कर दिया जाता है, तब उसका प्लूरल बनाया जाता है, है ना। उसी का एग्जाम्पल्स देखिए, इससे पहले उस, इससे पहले वाले वीडियो में आप देखे थे, है ना, किसका ये किसका देखे थे, है ना, तो ये इंफॉर्मेशन का उसमें एक एग्जाम्पल देखे थे। दूसरा एग्जाम्पल देखिए क्या लिखा है, an item of information, a bit of information. इसमें जो है यूनिट एन आइटम है, ए बीट है, है ना, कौन कौन है, एन आइटम है और ए बीट है। तो इसका प्लूरल आप ऐसे बना लेते हैं, है ना। तो आइटम का इंफॉर्मेशन देते हैं तो आइटम, आइटम का प्लूरल बनाते हैं तो आइटम्स ऑफ इंफॉर्मेशन हो जाता है। बीट का प्लूरल बनाते हैं तो बीट्स ऑफ इंफॉर्मेशन हो जाता है। फिर म्यूजिक भी देखिए अनकाउंटेबल नाउन होता है, है ना। इस अनकाउंटेबल नाउन को डायरेक्ट प्लूरल आप नहीं बना सकते, तो सबसे पहले इसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन में आपको प्लूरल ये कन्वर्ट करना होता है। तो सिंगुलर काउंटेबल नाउन कैसे बनाएंगे, तो ए पीस ऑफ म्यूजिक होगा, तो प्लूरल बनाएंगे तो इस पीस का प्लूरल बनाना होगा पीसेस ऑफ म्यूजिक। फिर उसी तरह ब्रेड है, ब्रेड को भी डायरेक्ट प्लूरल नहीं बनाते हैं, इसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन में बना लेते हैं। देखिए लिखा है a piece of bread, a loaf of bread, a bit of bread भी हो सकता है। तो प्लूरल बनाएंगे तो इस लॉफ का प्लूरल बनाएंगे तो देखिए लिखा है, है ना, सॉरी ये ब्रेड, ये पीस का प्लूरल बनाएंगे तो ये हो जाएगा पीस ऑफ ब्रेड, तब लॉफ का प्लूरल बनाएंगे तो ये हो जाएगा लॉब्स ऑफ ब्रेड। फिर देखिए चौक भी अनकाउंटेबल नाउन है, चौक का डायरेक्ट प्लूरल आप नहीं बना सकते, है ना। इसको प्लूरल बनाने के लिए आपको क्या करना है, इसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन में कन्वर्ट करना है। A piece of chalk, a stick of chalk. अब प्लूरल बनाइए तो ये पीस का प्लूरल बनाइए, पीसेस ऑफ चौक होगा। स्टिक का प्लूरल बनाइए, स्टिक्स ऑफ चौक होगा। फिर उसी तरह हम लोग आगे देखेंगे, है ना, चौक का प्लूरल देखे, अभी अब, अब हम लोग आगे देखेंगे, है ना, है ना, न्यूज का, है ना, न्यूज भी अनकाउंटेबल नाउन होता है, डायरेक्ट आप इसका प्लुरल न्यूज में ई एस नहीं जोड़ सकते, तो इसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन में कन्वर्ट करिए, है ना, तो क्या हो जाएगा, पीसेस ऑफ न्यूज हो जाएगा, है ना, आइटम्स ऑफ न्यूज हो जाएगा। तो अब पीस का प्लुरल बनाइए, पीसेस ऑफ न्यूज हो जाएगा, आइटम का प्लुरल बनाइए, आइटम्स ऑफ न्यूज हो जाएगा। फिर उसी तरह देखिए यहाँ लिखा हुआ है, है ना, पेपर, पेपर भी अनकाउंटेबल नाउन होता है, है ना, इसको डायरेक्ट पेपर में एस नहीं लगा सकते। हाँ, जब पेपर का प्रयोग एक न्यूज पेपर के रूप में कीजिएगा तब इसका प्लुरल होगा। पेपर का प्रयोग कैसे कीजिएगा, न्यूज पेपर में, है ना, तो मेरा पेपर कहाँ है, है ना, तो या जब आप न्यूज पेपर कहना होता है पेपर के माध्यम से तब उसका प्लुरल आप बना सकते हैं, लेकिन पेपर का प्रयोग जब कागज़ के लिए होता है तब उसका प्लुरल डायरेक्ट नहीं बना सकते हैं, है ना। जैसे देखिए लिखा पेपर, है ना, पेपर का प्लुरल नहीं होता तो इसको प्लुरल या सिंगुलर काउंटेबल नाउन बनाते हैं। ए पीस ऑफ पेपर हुआ, ए शीट ऑफ पेपर हुआ। अब ये पीस और शीट का प्लुरल बनाइए, देखिए लिखा pieces of paper, sheets of paper. उसी तरह रबिश, रबिश मतलब होता है कूड़ा कचरा, उसका भी डायरेक्ट प्लुरल नहीं बना सकते हैं, पर इसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन में बनाते ए, है ना, pile of rubbish, a heap of rubbish. अब इसका प्लुरल बनाइए piles of rubbish and heaps of rubbish, इस तरह इसका प्लुरल हो जाता है। एडवाइस भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन होता है, इसका मतलब सलाह होता है, इसको डायरेक्ट प्लुरल नहीं बनाते, है ना। देखिए लिखा है, है ना, ए पीस ऑफ एडवाइस, है ना, ए वर्ड ऑफ एडवाइस, ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन में हो गया, प्लुरल बनाते हैं तो है ना ये हो जाता पीसेस ऑफ एडवाइस, है ना, पीसेस ऑफ एडवाइस, है ना। और उसके बाद जैसे देखिए लिखा है, है ना, वर्ड्स ऑफ एडवाइस, इस तरह इसका प्लुरल हो जाता है। राइटिंग देखिए ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, इसका प्लुरल आप डायरेक्ट नहीं बना सकते हैं, इसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन में बदलिए, piece of writing, a piece of writing, an item of writing. अब इसका प्लुरल बनाइए, pieces of writing, items of writing, इस तरह इसका प्लुरल बन जाता है, है ना। चलिए फिर हम लोग देखते हैं आगे, पैशन है, पैशन का भी प्लुरल नहीं होता है तो इसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन में कन्वर्ट करते हैं, ए पीस ऑफ पैशन, है ना, इसका प्लुरल हो जाता है, sorry a bit of passion, इसका प्लुरल हो जाता है बीट्स ऑफ पैशन, है ना। फीवर भी अनकाउंटेबल नाउन होता है, इसका प्लुरल नहीं होता है, तो इसको प्लुरल बनाने के लिए, है ना, इसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन में कन्वर्ट कीजिए, एन अटैक ऑफ फीवर, तो प्लुरल हो जाएगा अटैक्स ऑफ फीवर, है ना। फिर उसके बाद देखिए लिखा वर्क भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन होता है, जिसका प्लुरल हम लोग नहीं बना सकते हैं, इसका प्लुरल हम लोग बनाते हैं कैसे, ए पीस ऑफ वर्क, है ना, ए बीट ऑफ वर्क होता है, है ना, प्लुरल हो जाता है पीसेस ऑफ वर्क, है ना, बीट्स ऑफ वर्क, है ना। फिर मीट जो है जिसका हिंदी मीनिंग मांस होता है, इसका भी प्लुरल डायरेक्ट नहीं होता है क्योंकि ये अनकाउंटेबल होता है। इसका प्लुरल बनाने के लिए आपको इस, इसके यूनिट का मदद लेना होगा, सिंगुलर काउंटेबल नाउन में कन्वर्ट करना होगा। A piece of meat, a roast of meat, है ना। तो अब ये प्लुरल बनाइए, पीसेस ऑफ मीट और रोस्ट ऑफ मीट, इस तरह इसका प्लुरल बन जाता है। फिर उसके बाद देखिए आगे piece of meat, roast of meat देखें, है ना। फिर जैसे देखिए आइस, आइस भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, इसका प्लुरल आप नहीं बना सकते, तो इसको बनाने के लिए किसका प्रयोग करना, किसका मदद लेना होता है, है ना, किसका मदद लेना होता है, है ना। तो ये इसका क्या कहते हैं, है ना, ये इसके यूनिट का, जैसे आइस है तो a piece of ice, a block of ice, plural बनाइएगा तो पीसेस ऑफ आइस और ब्लॉक्स ऑफ आइस हो जाएगा जाएगा। उसी तरह रिसर्च है, रिसर्च का होता है पीस ऑफ रिसर्च, इसका plural research, pieces of research. Evidence होता है सब, सबूत या गवाह, इसका प्लुरल जो है सबूत होता है इसका, है ना, इसका प्लुरल जो है डायरेक्ट नहीं बनाते हैं, इसलिए सिंगुलर काउंटेबल नाउन में कन्वर्ट करते हैं। ए पीस ऑफ एविडेंस, है ना, प्लुरल हो जाता पीसेस ऑफ एविडेंस। बिजनेस भी singular countable noun, uncountable noun होता है, इसका प्लुरल आप डायरेक्ट नहीं बना सकते हैं। प्लुरल बनाने के लिए इसमें क्या करना पड़ता है, है ना, इसके यूनिट की मदद लेनी पड़ती है। एन आइटम ऑफ बिजनेस, तो प्लुरल हो जाता आइटम्स ऑफ बिजनेस। इस तरह हम लोग अनकाउंटेबल नाउन को डायरेक्ट प्लुरल नहीं बनाकर उसको काउंटेबल नाउन में कन्वर्ट कर लेते हैं और तब उसका जाकर प्लुरल बनाते हैं, है ना। चलिए 16 नंबर देखते हैं, है ना, अगला रूल है, है ना। अब प्रॉपर नाउन तो आप जानते होंगे, प्रॉपर नाउन किसी का अपना नाम, निजी नाम होता है, जैसे इंडिया है, चाइना है, है ना, राम है, श्याम है, रहीम है, सलीम है, कमला है, सलमा है, बिमला है, ये सभी नाम होता है, है ना, ये सभी नाम प्रॉपर नाउन होता है और इस प्रॉपर नाउन का प्लुरल हम लोग नहीं बना सकते, है ना। देखिए लिखा है, है ना, देखिए लिखा है, है ना, proper nouns are not change into plural. Hindi भी है, प्रॉपर नाउन्स का प्लुरल नहीं होता है, कोई भी प्रॉपर नाउन्स है उसका प्लुरल आप नहीं बना सकते। जैसे देखिए एक तरफ सिंगुलर है, एक तरफ प्लुरल है, है ना, सिंगुलर के नीचे देखिए लिखा है, है ना, एक तरफ सिंगुलर है और एक तरफ प्लुरल है। सिंगुलर के नीचे देखिए लिखा है, है ना, सिंगुलर के नीचे लिखे राम है, उसके सामने लिखा है नो प्लुरल, श्याम है नो प्लुरल, इंडिया है नो प्लुरल, गंगा है नो प्लुरल, ईटीसी। इस तरह कोई भी प्रॉपर नाउन होता है, है ना, उसका प्लुरल हम लोग नहीं बना सकते हैं। लेकिन प्रॉपर नाउन्स जो होता है उसका, उसका प्लुरल बनाने का रूल्स होता है, एक तरीका है, लेकिन जब वह प्लुरल में कन्वर्ट हो जाता है तो उसका मीनिंग चेंज हो जाता है।
है ना। देखिए लिखा है नोट देखिए, but when they are used as common nouns, जब इसका यूज आप कॉमन नाउन्स की तरह करते हैं तो they are changed into plural. जब ये प्रॉपर नाउन का प्रयोग आप कॉमन नाउन की तरह करेंगे तब इसका प्लुरल हो सकेगा। प्रॉपर नाउन का यूज कॉमन नाउन के तरह होना चाहिए। कॉमन नाउन कहने का क्या मतलब हो गया, है ना, ये ऐसा नाउन जिससे उसके संपूर्ण जाति भर का बोध हो, है ना। लेकिन जब इसका प्रयोग कॉमन नाउन्स के रूप में हो तो इससे प्लुरल बनाया जाता है। अब प्रॉपर नाउन का प्रयोग कैसे कॉमन नाउन के तरह करेंगे? जैसे राम है, राम तो किसी लड़का का खास नाम है, ये प्रॉपर नाउन है, लेकिन राम से मिलता, राम के पास जो गुण है उस गुण से मिलता जुलता जितने भी आदमी राम जैसा है उस राम शब्द का प्रयोग उन सबों के लिए किया जा सकता है, इसलिए वह क्या हो जाता है, प्रॉपर नाउन हो जाता है, है ना। और वह तब वह कॉमन नाउन हो जाता, तब वह राम क्या हो जाता है, कॉमन नाउन। यदि सीता का प्रयोग सीता जैसी सभी लड़कियों को दिखाने के लिए किया जाए तब वह सीता कॉमन नाउन हो जाएगा। यदि इंडिया का प्रयोग इंडिया जैसे सभी देशों को दिखाने के लिए किया जाए तब वह इंडिया कॉमन नाउन हो जाएगा। यदि, है ना, रमेश का प्रयोग रमेश जैसे सभी लड़कों को दिखाने के लिए किया जाए तब वह रमेश कॉमन नाउन हो जाएगा। यदि, है ना, गंगा का प्रयोग गंगा जैसी सभी नदियों को दिखाने के लिए किया जाए तब वह कॉमन नाउन हो जाएगा। ऐसी स्थिति में उसका प्लुरल होता है। एक देखिए यहाँ एग्जाम्पल लिखा है, singular proper noun, their plural forms, their meanings, है ना। यहाँ तक हम लोग देखें, इसके बाद जो है इसका एग्जाम्पल जो है इसके बाद वाले वीडियो में देखेंगे, है ना। ये वीडियो आपको यदि पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। Thank you for watching this video.